Welcome to Genius IAS. Five minute knowledge series में आपका फिर से स्वागत है। constitution को जानने के लिए जो हमने सीरीज शुरू की है, इसमें हम Union Executive पढ़ रहे थे। Union Executive में हमने दो आर्टिकल्स पहले देखे, 52 और 53, और इसी Union Executive में हमने बोला कि Union Executive पार्ट है हमारे पार्ट 5 के अंदर। पार्ट 5 डील करता है यूनियन से, पार्ट 5 डील करता है यूनियन से, जिसके अंदर आर्टिकल 152 से लेके 151 है, लेकिन Union Executive जो डील करता है वो article 52 से लेके 78 के अंदर डील करेगा। उसके अलावा पार्ट फाइव, पार्ट 5 हमारा टोटल यूनियन से डील करता है, और यूनियन में इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे एग्जीक्यूटिव तो है ही, फिर हम पार्लियामेंट पढ़ेंगे और सुप्रीम कोर्ट पढ़ेंगे, वो हमारे टोटल हमारे यूनियन के अंडर आ जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे, लेकिन हमने 52 और 53 पढ़ा था, तो आज हम दो आर्टिकल्स और पढ़ेंगे, article 54 और article 55 को हम पढ़ने वाले हैं। 54 क्या कहता है देख लेते हैं। article 54 जो डील करता है इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट से, election of the president. इसमें article 54 में सिर्फ और सिर्फ ये बताया गया है कि जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा इसमें कौन-कौन पार्टिसिपेट करेगा। क्या हम लोग प्रेसिडेंट के लिए वोट डालते हैं? नहीं, हम लोग डायरेक्टली नहीं डालते। प्रेसिडेंट का जो चुनाव हो रहा है वो हमारे द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के द्वारा होता है, यानी इसको जो चुनते हैं वो एमपीज और एमएलएज चुनते हैं। तो इसको चुनने वाले कौन-कौन हैं उस पर एक छोटी सी नजर डाल लेते हैं कि इनको, अ, कौन-कौन, अ, इलेक्शन में इनके पार्टिसिपेट करता है। तो जो भी इसके इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेगा उन सबको मिला के हम बोलते हैं इलेक्टोरल कॉलेज। उन सबको मिला के हम बोलते हैं इलेक्टोरल कॉलेज। तो कौन-कौन है एक बार देख लेते हैं कि सभी इलेक्टेड मेंबर्स, इलेक्टेड मेंबर्स कहां के, elected members of parliament. Parliament के जितने भी इलेक्टेड मेंबर्स हों, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, राज्यसभा में हालांकि इनडायरेक्टली इलेक्ट होकर जाते हैं, लेकिन फिर भी जो भी इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो सब प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। लोकसभा राज्यसभा के सभी मेंबर्स जो इलेक्टेड हैं, ध्यान रखना ये इलेक्टेड वर्ड का बड़ा इंपॉर्टेंस है, जो भी इलेक्टेड हैं वो सब इसके, अ, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे, अपना वोट डालेंगे। अब जो इलेक्टेड नहीं है, यानी कि जो नॉमिनेटेड हैं, कुछ मेंबर्स नॉमिनेटेड भी होते हैं, हमने देखा है राज्यसभा में 12 मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। तो जितने नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं, कोई भी नॉमिनेटेड मेंबर इलेक्शन में, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता है। सबसे पहली चीज ये क्लियर होनी चाहिए कि कोई भी नॉमिनेटेड मेंबर प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता। दूसरा, जितने भी इलेक्टेड मेंबर्स हैं ऑफ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज, ध्यान रखना लेजिस्लेटिव असेंबलीज, लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है, ठीक है। मैं सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबलीज की बात कर रहा हूं। छह स्टेट में, भारत में छह स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल्स भी हैं, विधान परिषद भी हैं। वो विधान परिषद के मेंबर प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। सिर्फ और सिर्फ विधानसभा वाले जो मेंबर्स हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेंबर्स हैं, सिर्फ वही पार्टिसिपेट करते हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। एक चीज ये ध्यान रखना। यहां पे भी जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ये चीज ध्यान रखना। अब मैंने बोला सभी स्टेट के, अब यहां पे जो स्टेट वर्ड है ना, इस स्टेट में जहां जहां पे लेजिस्लेटिव असेंबलीज है वो सब आ जाते हैं। जैसे इसमें दिल्ली भी इंक्लूड हो जाएगा, दिल्ली स्टेट नहीं है लेकिन फिर भी वहां पे लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो वहां के भी जितने इलेक्टेड मेंबर्स होंगे वो भी प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। प्लस पुडुचेरी या पौंडीचेरी जिसे हम बोलते हैं, पुडुचेरी या फिर पौंडीचेरी जिसे हम बोलते हैं, यहां पे भी लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो इसके भी जितने इलेक्टेड मेंबर्स होंगे वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। अभी रिसेंटली एक और यूनियन टेरिटरी में लेजिस्लेटिव असेंबली बनी, किसमें? सभी को पता है कि J and K, Jammu and Kashmir. तो जम्मू एंड कश्मीर में भी लेजिस्लेटिव असेंबली जब बन जाएगी तो उसके मेंबर्स भी प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। तो जितने स्टेट हैं प्लस यूटीज में जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबलीज है, जहां नहीं है वहां वाले कैसे करेंगे? तो इसीलिए सिर्फ जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं वो मेंबर्स पार्टिसिपेट करेंगे election of president में, और ये सब मिला के बनाते हैं इलेक्टोरल कॉलेज। कौन कौन नहीं करते हैं आपको पता लग गया होगा। नॉमिनेटेड कोई नहीं करेगा, लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स नहीं करते हैं, ये चीज ध्यान रखना। अब इसी में article 54 तो हमने पढ़ा, article 55 डील करता है कि इसका इलेक्शन होगा कैसे।
ये तो ये अभी तक तो हमने पढ़ा कि इसमें पार्टिसिपेट कौन कौन करेगा, लेकिन article 55 डील करता है manner of election of president, कि इनका इलेक्शन होगा कैसे। तो इनका इलेक्शन के लिए जो वर्ड यूज किया जाता है, इनके इलेक्शन का जो तरीका है वो है system of proportional representation by means of single transferable vote, by means of single transferable vote. ये है हमारा प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। सबसे पहला चीज है सिस्टम ऑफ प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। यहां पे जो फॉलो होता है, जो हम यहां पे फॉलो करते हैं वो करते हैं प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। स्टेट का कितना प्रोपोर्शन है, हमेशा इनको कैलकुलेट किया जाता है पॉपुलेशन के प्रोपोर्शन के हिसाब से, कि हर एक एमएलए के ऊपर कितनी पॉपुलेशन है उसके हिसाब से उसके वोट की वैल्यूज होंगी। तो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन कहीं ना कहीं वोट के हिसाब से काउंट नहीं होता, वोट की वैल्यू के हिसाब से काउंट होता है कि उसके वोट की वैल्यू कितनी है। किसी एमएलए के वोट की वैल्यू कम हो सकती है, किसी के ज्यादा हो सकती है। हर स्टेट में ये वोट की वैल्यू डिफर करती है, चेंज होती रहती है। क्यों? क्योंकि वहां की पॉपुलेशन चेंज होती है। क्यों? क्योंकि हर एक वोट की अगर हम देखें एमएलए के वोट की वैल्यू वो इस फॉर्मूले से निकाली जाती है। कहीं ना कहीं इस फॉर्मूले में भी कहीं ना कहीं कमी आपको दिखाई दे रही होगी, मैंने इंटू वन बाय थाउजेंड नहीं किया हुआ, ठीक है। तो ये बेसिकली ये हमारा एमएलए की वोट की वैल्यू निकालने का एक फॉर्मूला है कि टोटल पॉपुलेशन उस स्टेट की कितनी है जहां का वो एमएलए, प्लस उस स्टेट में टोटल इलेक्टेड मेंबर्स कितने होते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में, इसको इससे डिवाइड कर दो और वन बाय थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हमारी आ जाती है एमएलए के वोट की वैल्यू। अब इसी एमएलए की वोट के वैल्यू से हम निकालते हैं फिर एमपी के वोट की वैल्यू, क्योंकि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी तो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कैसे करेंगे, क्या पूरे देश की पॉपुलेशन लेंगे? नहीं, वहां पर हम इस वोट की वैल्यू, इस, इस वैल्यू को हम काउंट करेंगे। एमपी के वोट की वैल्यू हम कैसे काउंट करेंगे कि टोटल जितनी भी वैल्यू हो जाएगी सभी एमएलएज की मिला के, जितने भी एमएलएज पूरे इंडिया में हैं उन सब के वोट की कितनी वैल्यू है, तो टोटल वैल्यू वो उसको डिवाइड कर देंगे कि total elected member of parliament कितने होते हैं। नॉमिनेटेड हटा दो तो जितने इलेक्टेड बचे उससे डिवाइड कर देंगे, ये हमारी आ जाएगी एक एमपी के वोट की वैल्यू। और इस हिसाब से अपनी वैल्यू के हिसाब से वो वोट डालते हैं और यही वैल्यू काउंट होती है। और बाद में कौन, किसको हम आ, मान लेते हैं कि कौन आ, इसमें जीता है, तो जो भी जीता होगा उसको एक कोटा अचीव करना पड़ता है, उसको हम बोलते हैं इलेक्टोरल कोटा।
प्रेसिडेंट को इलेक्टोरल कोटा अचीव करना पड़ता है। ये इलेक्टोरल कोटा का भी एक फॉर्मूला है कि टोटल जितनी भी वोट्स पड़ी हुई हैं, जितनी भी वोट प्रेसिडेंट के इलेक्शन में डाली गई, उसको डिवाइड करेंगे वन प्लस वन से। ये फॉर्मूला कोटा अचीव करने का होता है। यहाँ पे ये वन इसलिए लिखा है, इस वन की वैल्यू होती है कि हमें टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने इलेक्ट करने हैं। जहां पे भी प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन आएगा वहां पर यह फॉर्मूला यूज होता है। अगर मान लो दो कैंडिडेट यूज करने हैं तो यहां टू प्लस वन कर दूंगा, तीन कैंडिडेट करने हैं हमें इलेक्ट तो थ्री प्लस वन कर दूंगा। तो जितने भी मेंबर्स हमें इलेक्ट करने हैं, अब यहां पे प्रेसिडेंट तो एक ही होता है तो इसीलिए मैंने यहां पर एक लिखा हुआ है। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी total valid votes divide by one, क्योंकि एक को ही हमें इलेक्ट करना है प्रेसिडेंट को, प्लस वन, और इस सबको जोड़ के कर दूंगा वन। या फिर इसको बहुत सिंपल भाषा में समझें तो 50% वोट से ज्यादा लेके आने होते हैं, कुल मिला के बात ये, अगर इसको सिंपल भाषा में समझें कि आधे से ज्यादा वोट होनी चाहिए, ठीक है। तो ये होता है हमारे प्रेसिडेंट के इलेक्शन का तरीका। और इसी में ये जो इलेक्शन होता है ये सीक्रेट बैलेट के द्वारा किया जाता है। और इसी में एक और चीज है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। ये क्या होती है, हर एक एमपी या एमएलए, इसमें प्रेसिडेंट को ऐसा नहीं है कि मैं इस प्रेसिडेंट को वोट डाल रहा हूं, वो अपनी प्रेफरेंस डालते हैं। वो प्रेफरेंस डालते हैं कि टोटल मान लो पांच कैंडिडेट इलेक्शन के लिए खड़े हुए हैं, तो वो जो भी वोट डालेगा वो ऐसे डालेगा, मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस ये है, सेकंड प्रेफरेंस ये है, थर्ड प्रेफरेंस पे ये है, फोर्थ पे ये है, फिफ्थ पे ये है। यानी अपनी प्रेफरेंस बताते हैं। अगर मुझे चुनना हुआ तो मेरी पहली प्रेफरेंस ये प्रेसिडेंट रहेगा, तो सबसे पहले इसको बनाओ, मौका दिया जाए, उसके बाद इसको, उस हिसाब से हम वोट को काउंट करते हैं। ये एक बहुत बड़ा तरीका है, इसको हम किसी उसमें वीडियो में डिटेल उसमें देखेंगे, यहां पर सिर्फ आपको इतना पता होना चाहिए। एक डिटेल वीडियो में इसकी डाल दूंगा कि इसका मैनर के ये कैलकुलेशन कैसे होती है, तो उसमें आप इजीली समझ सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं, आगे के आर्टिकल्स को फिर अगली वीडियो में देखेंगे। आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो, ये सीरीज हमारी पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसके साथ-साथ अगर कोई भी आपका कमेंट हो, कोई सजेशन हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। आज इतना ही रखते हैं। Thank you, take care, bye bye.